बैठी और देश के बहार बैठी खारत विरोधी शक्तियों का एक फुट होना स्वाबाविक है ये शक्तियां किसी भी तरह खारत से विकास का एक कालखन छिन लेना चाहते है आज खारत का सामर्च अगर फिर भुलंदी की तरफ जा रहा है तो इसके पीछे हमारी एक मजबूत नीव है ये नीव ये नीव हमारी समयधानिक संस्थाओं की है हमारे constitutional institutions की है इस पे आज आरत को डोकने के लिए हमारी इस नीव पर चोट की जा वेगा है समयधानिक संस्थाओं पर प्रहार किया जा रहा है उन्हें बदनाम करने का अभियान छड़ा जा र प्रश्टाचार में लिप्त है उन्हें पर जब एजन्सिया कारवाई करती है तो एजन्सिया अपना हमला किया जापा है जब कॉड कोई फैसला सुनाता है तो कॉड पर सवाल उठाय जाते हैं नाईक प्रानाली पर हमले होते हैं आप सब देख रहे हैं कुछ दलोने मिलकर प्रश्टाचारी बचाव अभ्यान छेड़ा हुआ है आज प्रश्टाचार में लिप्त जितने भी चेहरे हैं वो सब एक साथ एक मंच पर आ रहे हैं पूरा देश ये देख रहा है देश समझ रहा है प्रश्टाचार ने हमारे देश का पहुत नुक्षान किया है दिमक के तरह देश को खोकला किया है प्रश्टाचार देश की जनता जेख रही है कि पहले की सर्कानों कि तरह प्रश्टाचार के खिलाब कारवाई को नाम पर एवल खाना पूरी की लेकिन पिछले नव साल में हाजपा सरकार में प्रश्टाचार के खिलाब जो अभ्यान चलाया है उसने आज प्रश्टाचार और प्रश्टाचारियों दोनों की जड़े ह झाल झाल झाल